दरभंगा स्टेशन के आतंकियों के रडार पर है। पार्सल में हुआ ब्लास्ट, क्या साजिश का मॉक ड्रिल था? आखिर क्या है स्टेशन पर विस्फोट का जम्मू कनेक्शन? पहले बांका, फिर दरभंगा, क्या बिहार में फिर तैयार हो रहा है आतंक का नया मॉड्यूल? ये वो सवाल है जिसका जवाब अब तक नहीं मिल पाया है, क्योंकि साजिश का नेटवर्क इतना बड़ा है कि जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, कई तार जुड़ते जा रहे हैं। हालांकि बिहार रेल पुलिस के साथ साथ तेलंगाना पुलिस और जांच एजेंसियां हर पहलू पर बारीकी के साथ जांच कर रही हैं। अब तक मिली लीड के मुताबिक तेलंगाना से विस्फोटक को साजिश के साथ दरभंगा भेजा गया था। यह तस्वीर 17 जून को दरभंगा स्टेशन पर हुए सिकंदराबाद दरभंगा स्पेशल ट्रेन से आई पार्सल ब्लास्ट की है। अब तक की जांच में यह पता चला है कि कपड़े की गठरी में एक बोतल में केमिकल बम था। ब्लास्ट कैसे हुआ, किसने इसकी प्लानिंग की, इसके सवाल आज भी मौजूद है। हालांकि जांच एजेंसियां लगातार इस ब्लास्ट के तार को सुलझाने में लगी हैं। बात बिहार एटीएस की करें या दरभंगा जीआरपी की, दोनों ही इस ब्लास्ट की जांच अपने अपने स्तर पर कर रही हैं। एडीजी पुलिस मुख्यालय जितेंद्र कुमार के मुताबिक जांच सही दिशा में चल रही है। जांच एजेंसियां विधि विज्ञान तरीके से इस पूरे ब्लास्ट की जांच कर रही हैं। बहुत जल्द हम लोग बेहतर परिणाम तक पहुंच जाएंगे। जो भी लोग इस पूरे नापाक प्लानिंग में शामिल होंगे, उनको हम लोग सलाखों के पीछे पहुंचाने में कामयाब होंगे। मिड पीटीसी सिकंदराबाद से दरभंगा पहुंची पार्सल में कपड़े की गठरी थी और गठरी के अंदर रखे विस्फोटक से हुआ था ब्लास्ट। लेकिन यह सिर्फ मामूली धमाका नहीं था, बल्कि तबाही की एक बड़ी साजिश का मॉक ड्रिल था। सूत्र बताते हैं कि इस पूरे मामले की जांच के लिए बिहार रेल पुलिस और एटीएस की टीम लगातार छानबीन में जुटी है। जांच टीम सिकंदराबाद के अलावा यूपी के मुजफ्फराबाद से कनेक्शन तलाशने में जुटी है। एक टीम मुजफ्फरनगर और एक टीम सिकंदराबाद में जांच में जुटी है। दरभंगा जीआरपी की टीम ने सिकंदराबाद स्टेशन स्थित पार्सल ऑफिस जाकर सीसीटीवी फुटेज को खंगालने में जुटी है। साथ ही इसी बीच कई अहम दस्तावेज रेल पुलिस के हाथ लगे हैं। और इतना ही नहीं, बिहार रेल पुलिस तेलंगाना एटीएस के तरफ से पार्सल भेजने वाले को जो स्केच तैयार किया है वो भी वहां से हासिल कर चुकी है और इसके आधार पर आगे का अनुसंधान करने में जुटी है। पीटीसी दरभंगा रेलवे स्टेशन के पार्सल में हुए विस्फोटक का जो सीसीटीवी फुटेज सामने आया है, उसमें एक संदिग्ध की पहचान हो चुकी है। एक शख्स एक संगठन से जुड़ा चेहरा है जो पहुंचा तो था पार्सल लेने, लेकिन धमाके के बाद घबरा गया था और फिर दूर रहकर पुलिस की जांच को देख रहा था। इस मामले में तेलंगाना गई पुलिस टीम ने उस शख्स का सीसीटीवी फुटेज हासिल किया है, जिसने अब पार्सल बुक किया था। तेलंगाना से दरभंगा कपड़े बुक किए गए थे और कपड़ों की गठरी के बीच ही विस्फोटक था। ये पार्सल किसी मोहम्मद सुफियान नामक शख्स के नाम से भेजे गए थे। सुफियान का नाम इससे पहले सुरक्षा एजेंसियों की नजर में तब आए जब जम्मू कश्मीर में आतंकियों को हथियार बेचने के मामले में बिहार के छपरा जिले के बहुआरा गांव से मोहम्मद जावेद को गिरफ्तार किया गया था। मोहम्मद जावेद इस वक्त कश्मीर के जेल में बंद है। सूत्रों से जो अहम जानकारी मिली है उसके मुताबिक मोहम्मद सुफियान और मोहम्मद जावेद कई माह एक साथ कश्मीर में बिताए हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।